यहाँ पर आएगा देखिए, एक व्हाइट कलर का इंसर्ट दे रखा है, फिर उसके ऊपर पियानो इंसर्ट यहाँ पे दे रखा है। काफ़ी बीच का कंसोल देखिए, कितना प्रीमियमनेस आपको यहाँ पे प्रोवाइड हो रहा है। तो ग्लोब बॉक्स, अब ग्लोब बॉक्स में आप देखिए स्विच नहीं मिलेगा आपको देखने के लिए, देख, लेकिन ये ये थोड़ा सा प्रीमियमनेस वाली चीज यहाँ पे इन्होंने कर रखी है। ये क्या, यहाँ पे भी आपको एक चार्जिंग सॉकेट देखने के लिए मिलता है। रियर पोर्शन में भी यहाँ पे, मतलब बूट में भी आपको चार्जिंग का सॉकेट देखने को मिल जाता है। हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आपका अपने चैनल DCarsinfo पे। मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त मिस्टर Dsbisht. दोस्तों तो आज जो गाड़ी मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं ये है टाटा नेक्सॉन का XZ plus H S version. आज हम बात करेंगे इस वर्जन के बारे में कि इसमें आपको क्या क्या चीज़ें मिल जाती हैं, क्या गाड़ी के डायमेंशंस हैं। चलिए चलते हैं गाड़ी की तरफ। तो सबसे पहले हम बात करेंगे इसकी चौड़ाई की कि भाई कितनी चौड़ी है, क्योंकि दोस्तों मैं हमेशा कहता हूँ ना कि चौड़ाई की बात जरूरी होनी चाहिए, इंसान हो या गाड़ी हो, कहते हैं कितना चौड़ा है ना, तो चौड़ाई की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे आपको जो इसकी विड्थ मिलती है वो 1811 mm की ओवरऑल विड्थ मिलती है गाड़ी की। सामने आपको टाटा का लोगो मिल जाएगा, उसके आउटर में आप देखेंगे तो पियानो फिनिश का इंसर्ट देखने के लिए मिल जाता है। फिर उसी से नीचे अगर आप देखेंगे यहाँ पे आपको क्रोम इंसर्ट भी देखने के लिए मिल जाएगा, जो गाड़ी के लुक्स को और इन्हेंस करता है। फिर नीचे चलेंगे तो यहाँ पे आपको नंबर प्लेट का सेक्शन देखने के लिए मिल जाएगा। फिर ग्रिल पोर्शन आपको मिल जाता है। फिर उसी के नीचे आप देखेंगे तो स्किड प्लेट का पोर्शन आपको दिख जाएगा सिल्वर पैटर्न में, जो गाड़ी के लुक्स को डुअल कॉन्ट्रास्ट को और अच्छा करता है। फिर साइड पोर्शन में चलेंगे तो यहाँ पे आपको फॉग लाइन की प्लेसिंग भी देखने के लिए मिल जाती है गाड़ी में। यहाँ पे आपको ब्लैक पार्ट मिल जाता है, यहाँ आपको सिल्वर कलर में पार्ट मिल जाता है, जो गाड़ी के लुक्स को और इनहेंस करता है। फिर ऊपर चलेंगे तो यहाँ पे आपको प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स देखने के लिए मिल जाएंगे। ये हेडलैम्प्स आपको हेलोजन में देखने के लिए मिलते हैं, ये एलईडी नहीं आते हैं। जैसे यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको इंडिकेटर का पोर्शन देखने के लिए मिल जाएगा। इसी में आपकी एलईडी लाइट्स भी देखने के लिए मिल जाती है, यानी डे टाइम रनिंग लाइट्स यहीं पे आपको देखने के लिए मिल जाएगी। फिर यहाँ साइड पोर्शन में चलते हैं तो यहाँ पे आपको नेक्सॉन की बैजिंग देखने के लिए मिलती है। ओवरऑल अगर लेंथ की बात करें इस गाड़ी की, three double nine three M M की ओवरऑल लेंथ इस गाड़ी की देखने के लिए मिलती है। और ग्राउंड क्लियरेंस की अगर बात करें तो 209 एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है दोस्तों, यानी अपने सेगमेंट में सबसे ज़्यादा ग्राउंड क्लियरेंस आपको ये गाड़ी प्रोवाइड कराती है। आप ये देख लीजिए कितना ज़्यादा ग्राउंड क्लियरेंस देखने में ही लग रहा है ना कितना ऊंचा है, मतलब कितनी कैसी रोड हो, कैसे ही रफ टेरेन हो, आप इस गाड़ी को लेके जा सकते हैं बिंदास तरीके से। फिर अगर ओवरऑल हाइट की अगर इसकी बात करें तो 1606 mm की इसकी ओवरऑल हाइट आती है और चौबीस सौ अट्ठानवे एम एम का इसका व्हील बेस है गाड़ी का। अब बात कर लेते हैं सामने टायर की, क्योंकि दोस्तों अगर हम साइड प्रोफाइल से देखते हैं ना गाड़ी को तो सबसे पहली नज़र टायरों में ही जाती है कि एलॉय व्हील है या स्टील व्हील रिम है, क्या है। तो ये टायर्स आपको अपनी तरफ जरूर अट्रैक्ट करते हैं, क्योंकि डायमंड कट एलॉयज यहाँ पे मिल जाता है। काफ़ी अच्छा खासा डिज़ाइन आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है टायरों का, जिसमें फ्रंट में आपको डिस्क ब्रेक देखने के लिए मिल जाएंगे, ब्रिज स्टोन का टायर आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाते हैं। अगर टायर प्रोफाइल की मैं बात करूँ तो यहाँ पे जो आपको टायर प्रोफाइल मिलता है वो दो सौ पंद्रह साठ आर सोलह का टायर प्रोफाइल यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। फिर आपको क्लैडिंग का वर्क यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। ऊपर पड़ेंगे तो यहाँ पे आपको ओ आर वी एम सेक्शन में ही आपको एल ई डी टर्न इंडिकेटर्स देखने के लिए मिल जाते हैं। जो ओ आर वी एम की कैप आती है वो ब्लैक फिनिश में यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलती है।
फिर जो फ्रंट के पिलर आते हैं वो आपको ब्लैक फिनिश में पिलर्स यहाँ पे देखने के लिए मिल जाते हैं और जो बी पिलर्स यहाँ पे देखने के लिए मिलते हैं वो भी ब्लैक फिनिश में आपको देखने के लिए मिलते हैं। इस गाड़ी में एक चीज़ और अच्छी लगती है, वो लगता है इसका जो डुअल कॉन्ट्रास्ट यहाँ पे दे रखा है ना, ये जो व्हाइट कलर का इंसर्ट यहाँ पे दे रखा है बॉडी कलर के ऊपर, तो ये भी एक गाड़ी के लुक्स को और अच्छा ग्रेस देता है और एक मतलब डुअल टोन कॉन्ट्रास्ट देता है जो गाड़ी के लुक्स को थोड़ा प्रीमियमनेस यहाँ पे प्रोवाइड करता है। फिर नीचे की साइड चलेंगे तो नीचे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको डोर बिडिंग्स कंपनी फिटेड यहाँ पे देखने के लिए मिल जाती है। रियर टायर्स में आपको कोई डिस्क ब्रेक नहीं देखने के लिए मिलता है, यहाँ पे आपको ड्रम ब्रेक्स ही देखने के लिए मिलते हैं। फिर यहाँ पे आपका फ्यूल टैंक का कैप यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है, जिसकी कैपेसिटी आपको जो मिलती है वो फोर्टी लीटर की फ्यूल टैंक की कैपेसिटी यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलती है। फिर चलते हैं इसके रियर सेगमेंट में, तो रियर सेगमेंट देखने में कुछ इस तरीके से आपको मिलता है। वही डुअल कॉन्ट्रास्ट, वाइट कॉन्ट्रास्ट है, फिर ब्लैक कॉन्ट्रास्ट है, फिर बॉडी कलर कॉन्ट्रास्ट यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलता है। मतलब थ्री टोन आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल रहा है। दूर से ही एक आपकी आंखें गाड़ी जाएगी ना तो अपने आप ही इसमें पड़ जाएगी, भाई ये, ये क्या जा रही है। तो चलते हैं सेंटर में। सेंटर में आपको मिल जाएगा टाटा का लोगो, उसी के नीचे आप देखेंगे तो पियानो फिनिश में ब्लैक इंसर्ट यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा। उसके ऊपर व्हाइट इंसर्ट आपको देखने के लिए मिल जाता है जो आपके टेल लैम्प से पूरा कनेक्टेड है। फिर चलेंगे टेल लैम्प्स में। टेल लैम्प्स में अगर आप देखेंगे तो हेलोजन इंडिकेटर्स आपको देखने के लिए मिल जाते हैं। ये आपकी एलईडी टेल लैम्प्स यहाँ पे देखने के लिए आपको मिलते हैं गाड़ी में। ये आपका बैकलाइट का पोर्शन आ जाता है, ये आपकी ब्रेक लाइट का पोर्शन यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। फिर यहाँ पे चलेंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे इस गाड़ी में आपको वाइपर भी मिल जाएगा, डिफॉगर भी मिल जाएगा और वॉशर भी यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। हाई माउंट स्टॉप लाइट भी आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाती है। शार्क फिन एंटीना यहाँ पे आपको गाड़ी में देखने के लिए मिलता है। फिर उसी के नीचे चलेंगे, यहाँ पे आपको लोगो से नीचे कैमरे की प्लेसिंग देखने के लिए मिल जाएगी। नेक्सॉन की बैजिंग आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाती है और दो पार्किंग सेंसर्स आपको यहाँ पे गाड़ी में देखने के लिए मिलते हैं। फिर उसी के नीचे आप चलेंगे तो यहाँ पर आपको स्किड प्लेट का पोर्शन देखने के लिए मिल जाएगा। सिल्वर पैटर्न में आपको देखने के लिए मिलता है। यहाँ पे नंबर प्लेट का सेक्शन आपको देखने के लिए मिल जाता है। और फिर इस साइड आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको रिफ्लेक्टर्स देखने के लिए मिल जाते हैं। जैसे आगे फॉग लैंप्स में डुअल कॉन्ट्रास्ट दिया था ब्लैक और सिल्वर पैटर्न का, वही चीज़ यहाँ पे भी कंपनी ने दे रखी है रियर पोर्शन से भी। करते हैं बूट ओपन। बूट ओपन करते हैं तो आपको बूट कुछ इस तरीके से देखने के लिए मिलता है। काफ़ी ज़्यादा स्पेस आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल रहा है। जबकि बूट फिगर का जो मैं बात करूँ तो साढ़े तीन सौ लीटर का ही बूट फिगर यहाँ पे कंपनी बताती है, लेकिन देखने में काफ़ी बड़ा बड़ा लगता है, यानी वेल डिजाइन यहाँ पे दिखले ये लगता है। फिर यहाँ पे आपको हैंगिंग के लिए कुछ ऑप्शंस मिल जाते हैं, जैसा कुछ चीज़ हैंग करना चाहते हैं तो वो भी यहाँ पे हैंग कर सकते हैं। बूट लैम्प्स आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाते हैं गाड़ी में। फिर यहाँ आप देखेंगे तो यहाँ आपको स्टेपनी वाला पोर्शन देखने के लिए मिल जाएगा और आपको यहाँ पे टूल्स किट वगैरह भी देखने के लिए मिल जाती है। पार्सल ट्रे का ऑप्शन इसमें आपको देखने के लिए मिल जाता है। ये क्या, यहाँ पे भी आपको एक चार्जिंग सॉकेट देखने के लिए मिलता है। रियर पोर्शन में भी यहाँ पे मतलब बूट में भी आपको चार्जिंग का सॉकेट देखने को मिल जाता है। यानी कुछ चीज़ अगर आप, ये एक तब है कि आप गाड़ी में वैक्यूम वगैरह कर रहे हैं, कुछ चीज़ कर रहे हैं, तो यहाँ पे भी आपको सॉकेट दिया गया। ये अच्छी बात है कि टाटा ने इतना तो सोचा कम से कम। अब चलते हैं इसके इंटीरियर के अंदर, देखते हैं इंटीरियर में क्या क्या चीज़ें आपको देखने के लिए मिलती हैं। इंटीरियर के अंदर चलते हैं तो यहाँ पे हम चलेंगे दरवाजे के पास। तो दरवाजा आप देख रहे हैं, यहाँ पे आपको स्मार्ट की एंट्री भी देखने के लिए मिल जाती है, जो आपको को ड्राइवर साइड देखने के लिए नहीं मिल रही थी।
और यहाँ पे आपको गाड़ी में रूफ रेल्स भी देखने के लिए मिल जाते हैं, प्लस सनरूफ का ऑप्शन भी आपको इस गाड़ी में देखने के लिए मिलता है। दरवाज़ा करते हैं ओपन, तो कुछ इस तरीके से इसका डोर देखने में आपको मिलता है। डुअल कॉन्ट्रास्ट में आपको देखने के लिए मिलेगा व्हाइट और ब्लैक पोर्शन में। डोर में आपको यहाँ पर सॉफ्ट टच भी मिल जाता है फैब्रिक में, ये लेदर में तो नहीं मिलता लेकिन सॉफ्ट टच आपको जरूर यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। और ये जो पैनल है ये आपको पियानो फिनिश में देखने के लिए मिलता है। प्लस चार के चार पावर विंडो आपके यहाँ, प्लस चार के चार पावर विंडो आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाते हैं। डोर हैंडल जो आपको मिलता है क्रोम में आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा। इलेक्ट्रिकली फोल्डेबल और एडजस्टेबल का आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है गाड़ी में। फिर यहाँ पे आपको एक अम्ब्रेला पॉकेट जरूर देखने के लिए मिल जाती है। हाँ, बॉटल होल्डर स्पेस आपको यहाँ पे मिलता है। ये काफ़ी अलग पोर्शन दे रखा है बॉटल होल्डर का। यहाँ पे आपको डोर में भी एक लाइट देखने के लिए मिलती है। चलिए चलते हैं गाड़ी के अंदर कि गाड़ी के अंदर कैसा स्पेस मिलता है। टिक टिक को कर देते हैं बंद। अब मैं आ गया हूँ गाड़ी के अंदर। गाड़ी के अंदर अगर मैं बात करूँ इंटीरियर देखने में कुछ इस तरीके से आपको मिलता है। डुअल कॉन्ट्रास्ट में यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, व्हाइट और ब्लैक का कॉम्बिनेशन यहाँ पे देखने के लिए मिलता है, जो काफी अच्छा एक निकलता है। प्लस क्रोम ट्रीटमेंट भी काफी ज्यादा किया गया है गाड़ी के अंदर। अगर आप देखेंगे यहाँ पे भी आपको क्रोम ट्रीटमेंट पूरा देखने के लिए मिल रहा है। यहाँ पे आप देखेंगे क्रोम ट्रीटमेंट आपको मिल रहा है। नेक्सॉन की बैजिंग भी आपको क्रोम ट्रीटमेंट में देखने के लिए मिलती है। फिर ये देखिए यहाँ पे भी क्रोम ट्रीटमेंट आपको मिल रहा है। मतलब क्रोम ट्रीटमेंट का वर्क गाड़ी के अंदर काफी अच्छा खासा किया गया है। अब बात कर लेते हैं स्टीयरिंग व्हील की। तो सामने स्टीयरिंग व्हील है, फ्लैट बॉटम स्टीयरिंग व्हील यहाँ पे आपको मिलता है, लेदर रैप स्टीयरिंग व्हील आपको मिलता है, पियानो इंसर्ट का वर्क भी आपको स्टीयरिंग व्हील में देखने के लिए मिल जाएगा। क्रूज कंट्रोल आपको इस गाड़ी में आ जाता है। यहाँ पे स्टीयरिंग म्यूजिक के कंट्रोल्स आपको यहाँ पे गाड़ी में देखने के लिए मिलते हैं। क्लस्टर देखेंगे तो कुछ इस तरीके से आपको देखने के लिए मिलता है। डिजिटल क्लस्टर यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा। जो यहाँ पे क्रोम ट्रीटमेंट का वर्क यहाँ पे किया गया है ये आपको अपनी तरफ अट्रैक्ट जरूर करता है, काफी अच्छा खासा यहाँ पे फील आपको कराता है। फिर यहाँ चलेंगे, यहाँ पे आपको म्यूजिक सिस्टम मिल जाएगा, जो सेवन इंच का म्यूजिक सिस्टम यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। ये काफी छोटा साइज यहाँ पे देते हैं। हरमन का म्यूजिक सिस्टम यहाँ पे आपको प्रोवाइड होता है। उसी से नीचे अगर चलेंगे तो एसी वेंट्स आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। आउटर में आपको क्रोम ट्रीटमेंट का वर्क देखने के लिए मिल जाएगा। फिर यहाँ पे पियानो फिनिश आपको आ जाता है। फिर नेक्सॉन की बैजिंग आपको मिलेगी। फिर उसके नीचे आपको वर्कआउट मिल जाएगा पियानो फिनिश का, और ये व्हाइट पैटर्न में आपको देखने के लिए मिलता है। उसके नीचे आप चलेंगे तो यहाँ पे आपको ऑटो क्लाइमेटिक कंट्रोल एसी देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ पे आपको 12 वोल्ट का अडेप्टर देखने के लिए मिल जाता है। यूएसबी पोर्ट भी आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलता है, लेकिन हाँ ऑक्स का पोर्ट देखने के लिए नहीं मिलता है आपको यहाँ पे। बूट ओपन करने के लिए यहाँ पे आपको स्विच आ जाता है। ये काफी अच्छा है कि नीचे नहीं दे रखा है, यहाँ पे ही स्विच दे दिया कि बूट आप यहीं से ओपन कर सकते हैं गाड़ी का। बाकी यहाँ पे आपको ड्राइव सिलेक्टर मोड्स आपको देखने के लिए मिल जाते हैं। यहाँ पे आपको क्रोम ट्रीटमेंट वर्क मिल जाएगा गियर नॉब के आउटर में। फिर यहाँ पे आप देखेंगे यहाँ पे आपको एक स्पेस मिलता है ऐसे करके, जिसके अंदर आप सामान वगैरह कैरी कर सकते हैं। टू कप होल्डर्स भी आपको मिल जाता है। प्लस आर्म रेस्ट उठाएंगे तो यहाँ पे भी आपको इतना स्पेस मिल जाता है। आर्म रेस्ट लेकिन आपको स्लाइड में नहीं मिलता है, ये फैब्रिक टच में आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा।
यहाँ चलेंगे तो यहाँ आपको मैनुअली आईआरएम देखने के लिए मिल जाता है। आपको रीडिंग लैम्प का ऑप्शन यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा एलईडी में। प्लस यहाँ पे आपको सनरूफ वाला पोर्शन भी देखने के लिए मिलता है। ये देखिए, यहाँ पे माइक वाला पोर्शन आपको देखने के लिए मिल जाता है। टिकट होल्डर यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा। प्लस यहाँ पे आपको वैनिटी मिरर का ऑप्शन देखने के लिए मिलता है। यहाँ पे चलेंगे तो ग्लोब बॉक्स। अब ग्लोब बॉक्स में आप देखिए स्विच नहीं मिलेगा आपको देखने के लिए, देख, लेकिन ये ये थोड़ा सा प्रीमियमनेस वाली चीज यहाँ पे इन्होंने कर रखी है। एक बटन दे रखा है जिसे आप प्रेस करेंगे तो आपका ग्लोब बॉक्स ओपन हो जाएगा और काफी वेल डिजाइन आपको दिखता है और बहुत ही बड़ा स्पेस आपको ग्लोब बॉक्स में देखने के लिए मिलता है। यहाँ पे आप देखिए कितनी सारी चीजें आपको मिल जाती हैं। यहाँ पे आप फोन वगैरह कैरी कर सकते हैं, वॉलेट वगैरह कैरी कर सकते हैं, यहाँ पे पेन वगैरह कैरी कर सकते हैं। यहाँ पे आपको टू ग्लास होल्डर्स भी आपको देखने के लिए मिल जाते हैं। ऊपर से एक स्पेस और मिल जाता है जिसमें आप अपने डॉक्यूमेंट्स वगैरह कैरी कर सकते हैं। काफी वेल डिजाइन यहाँ पे देखने के लिए मिल रहा है। ये इसे करते हैं बंद। इस साइड चलेंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको एसी का वेंट देखने के लिए मिल जाता है, जिसके आउटर में आप देखेंगे तो क्रोम ट्रीटमेंट का वर्क देखने के लिए मिल जाता है। प्लस यहाँ पे आपको ये व्हाइट कलर का इंसर्ट भी देखने के लिए मिलता है पियानो फिनिश में। इस गाड़ी में एक चीज मुझे बहुत अच्छी लगी, वो ये कि इसका जो पूरा अंदर की थीम दे रखी है ना, व्हाइट में दे रखी है। जो ब्लैक वाला पोर्शन रहता है उसको कम कर रखा है और व्हाइट वाले को ज्यादा अच्छा कर रखा है, जिससे कि गाड़ी के अंदर स्पेस खुला खुला दिखता है, यानी बड़ा बड़ा स्पेस दिखता है। अगर ये ब्लैक होता तो थोड़ा सा डल डल दिखता और स्पेस गाड़ी के अंदर छोटा छोटा लगता। यहाँ पे देखिए कितना प्यारा फील आपको यहाँ पे आएगा। देखिए एक व्हाइट कलर का इंसर्ट दे रखा है, फिर उसके ऊपर पियानो इंसर्ट यहाँ पे दे रखा है। काफी बीच का कंसोल देखिए कितना प्रीमियमनेस आपको यहाँ पे प्रोवाइड हो रहा है। तो अब चलते हैं, ये तो था इसका कुछ फ्रंट, अब चलते हैं इसके रियर सेगमेंट में, जान लेते हैं रियर में क्या क्या चीजें आपको देखने के लिए मिलती हैं। पीछे का दरवाजा खोलते हैं तो पीछे का डोर लुक भी आपको कुछ इस तरीके से देखने के लिए मिलेगा। वही आपको सॉफ्ट टच यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है फैब्रिक में। ये वाला पोर्शन आपको हार्ड प्लास्टिक में मिलता है। यहाँ पे आपको पावर विंडो का स्विच मिल जाएगा। ये आपको डोर हैंडल में आपको क्रोम ट्रीटमेंट वर्क देखने के लिए मिल जाता है। ये पियानो फिनिश में आपको यहाँ पे आ जाएगा। प्लस यहाँ पे रियर पोर्शन में भी आपको एक half litre bottle holder space तो देखने के लिए मिल जाता है। प्लस स्पीकर की प्लेसिंग यहाँ पे आ जाती है गाड़ी में। चलते हैं गाड़ी के अंदर और यहाँ पे आपको ट्विटर की प्लेसिंग देखने के लिए मिल जाती है। चलते हैं गाड़ी के अंदर कि कैसा स्पेस आपको यहाँ देखने के लिए मिलता है। मतलब पीछे बैठ के तो मुझे इतना प्रीमियमनेस फील हुआ ना, कुशनिंग काफ़ी अच्छी खासी कुशनिंग यहाँ पे दे रखी है, ये देखिए। और थाई सपोर्ट भी आपको काफ़ी अच्छा खासा थाई सपोर्ट यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। प्लस यहाँ पे आपको कोई भी मैगजीन पॉकेट देखने के लिए नहीं मिलती है, ना आपको को ड्राइवर साइड मैगजीन पॉकेट देखने के लिए मिलती है। हेडरेस्ट आपको डिटेचेबल में आ जाते हैं, चार के चार हेडरेस्ट, और आर्म रेस्ट का पोर्शन भी आपको इस गाड़ी में देखने के लिए मिलता है। वो देखिए ये with two cup holders armrest यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलता है। और लेग रूम स्पेस की बात करें तो काफी अच्छा खासा लेग रूम स्पेस यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा।
आपको मतलब फील नहीं होगा कि यार हाँ मेरी गाड़ी में लेग रूम स्पेस कम है। काफ़ी अच्छा खासा स्पेस आपको मिल जा रहा है गाड़ी में। यहाँ पे आपको रियर एसी वेंट्स देखने के लिए मिल जाते हैं। उसी के नीचे यहाँ पे आपको पियानो में कुछ सॉकेट दिया गया है, लेकिन यहाँ पे आपको कोई भी अडेप्टर का सॉकेट नहीं मिल रहा है। और अगर हेडरूम स्पेस की बात करें तो हेडरूम स्पेस आप खुद देख लीजिए कितना हेडरूम स्पेस आपको मिल रहा है। मैं नहीं बोलूंगा, आप खुद देखिए, आपको आप खुद जज कीजिए कि आपको कितना मिलेगा। बाकी आप एक बार गाड़ी आइए और बैठ के देखिए तो आपको पता चलेगा कि आपके हिसाब से वो कितना है। वैसे मेरे हिसाब से तो सफिशिएंट हेडरूम स्पेस है। अगर कोई फाइव एट फाइव नाइन का भी बंदा बैठेगा ना, उसको भी हेडरूम स्पेस काफ़ी अच्छा खासा यहाँ पर देखने के लिए मिलता है। तो ये तो था इसका कुछ रियर पोर्शन। अब चलते हैं इसके इंजन वे में, जान लेते हैं इंजन में क्या क्या चीज़ें देखने के लिए मिलती हैं। इसके इंजन सेगमेंट में तो बात कर लेते हैं इस इंजन की कि इस इंजन में क्या पावर मिल रही है, कितने का ये इंजन है। तो बात करेंगे ये इंजन की। ये इंजन आपको 1.2 लीटर में इंजन देखने के लिए मिल रहा है, यानी 1200 सीसी इंजन है। रेवेट्रॉन इंजन यहाँ पे आपको ये मिल रहा है, गाड़ी का पेट्रोल इंजन है, जिसकी जो पावर आपको मिलती है 118 bhp की पावर मिल रही है और 170 न्यूटन मीटर का टॉर्क आपको ये गाड़ी निकाल के दे रही है। काफ़ी अच्छी खासी पावर भी आपको ये गाड़ी निकाल के दे रही है। अगर इस पावर में आप माइलेज की बात करूँ तो यहाँ पे जो आपको कंपनी माइलेज क्लेम कर रही है वो 17.1 का माइलेज यहाँ पे कंपनी आपको क्लेम करती है इस पेट्रोल इंजन में, जिसमें आपको A B S, E B D भी मिल जाता है, ब्रेक असिस्ट भी आपको मिल जाता है, हिल होल्ड कंट्रोल भी आपको मिल जाता है गाड़ी में, ट्रैक्शन कंट्रोल भी आपको गाड़ी में देखने के लिए मिल जाता है। आप ये देखिए कितनी सारी चीज़ें आपको सेफ्टी फीचर से रिलेटेड सभी चीज़ आपको इस गाड़ी में दे रही है। और दूसरी चीज़ ये, ये टाटा है भैया, फाइव स्टार रेटिंग मिली है इस गाड़ी को। और यहाँ पे आप देखिए कि कितना अच्छा खासा वर्क, इंसुलेशन का वर्क आपको मिल रहा है हर जगह। यहाँ पे हुड में आपको मिल जा रहा है, आपको ये पीछे से मिल जा रहा है, जिससे कि आपको कैबिन नॉइस बिल्कुल भी ना सुनाई दे। तो ये तो था इसका इंजन। अब कर लेते हैं इसका एक फाइनल वॉक अराउंड। बात करें इस गाड़ी के बारे में, XZ plus H S version के बारे में दोस्तों, जो हमारे सामने खड़ी है। हमने जाना इस गाड़ी के फीचर्स, डायमेंशंस, इसकी ग्राउंड क्लियरेंस, सारी चीज़ें जानी। काफ़ी अच्छी गाड़ी ये है। अगर मैं बात करूं कि तेरह लाख रुपए में अगर आपको कोई गाड़ी खरीदनी है और आप फाइव स्टार रेटिंग भी चाह रहे हैं तो Tata is the best vocal for local का ऑप्शन यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाता है। और कहीं ना कहीं देखिए, अगर आप कोई गाड़ी खरीद रहे हैं तो हम अपने लिए गाड़ी नहीं खरीदते, हम अपनी पूरे फैमिली और परिवार के लिए गाड़ी खरीदते हैं। यहाँ पे आपको फाइव स्टार रेटिंग भी ये टाटा नेक्सॉन आपको प्रोवाइड करती है। तो दोस्तों आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी प्लीज़ comment करके जरूर बताइएगा। अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ like, comment और share जरूर कीजिएगा। और हाँ, वीडियो में आए हैं तो दोस्तों प्लीज़ subscribe कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे कि आपको मेरे न्यूली न्यूली अपडेट्स मिलते रहें। चलिए दोस्तों चलते हैं, फिर मिलते हैं आपसे कोई नई वीडियो में।